23 मार्च 2021 को कंटेनर शिप evergiven जो कि मलेशिया के तानजुंग पेलेपास से नेदरलैंड्स के रॉटरडैम जा रही थी, इजिप्ट के Suez Canal में फंस जाती है। ये शिप छह दिन बाद 29 मार्च 2021 को फ्री हुई थी। ever given के छह दिन तक फंसे रहने के कारण ग्लोबल ट्रेड को तकरीबन 10 बिलियन डॉलर्स का घाटा हुआ था और शिप्स के रेंट में 47 परसेंट जंप हुआ था। इसके साथ साथ पूरी दुनिया में कई बिजनेसेस की सप्लाई चेन प्रभावित हुई थी। Suez Canal के थ्रू हर दिन एक मिलियन बैरल ऑयल वर्ल्ड की 8 परसेंट लिक्विफाइड नेचुरल गैस के साथ साथ पूरे ग्लोबल ट्रेड का 12 परसेंट ट्रेड कंडक्ट किया जाता है। ever given के कनाल में स्टक होने से 369 और शिप्स Suez Canal में फंसी हुई थी। ever given के फ्री किए जाने बाद शिप ओनर्स ने Suez Canal अथॉरिटीज को 600 मिलियन डॉलर्स की पेनल्टी दी थी और एक टग बोट भी दी थी। ever given को एवरग्रीन मराइंस ऑपरेट करती है और इसका डेड वेट टनेज तकरीबन दो लाख टन्स है।